Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, आपने बहुत बार ये सुना होगा कि अगर आप Homeopathy की दवा ले रहे हैं तो आप प्याज लहसुन का सेवन ना करें। तो इसके पीछे क्या है लॉजिक, और क्या आप प्याज खा सकते हैं, लहसुन खा सकते हैं Homeopathic Medicine को लेते समय? तो ये वीडियो आखिरी तक देखिएगा। मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले आप सबसे एक गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा लीजिए। मैं ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ Homeopathic रिलेटेड, और हर दिन मैं live आता हूँ youtube पर, जहाँ पर आपके क्वेश्चन live, अ, मैं आंसर देता हूँ। इसके अलावा आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। मेरा email आईडी kirtivikramsinghparihar@gmail.com है। इसी वीडियो का एक स्क्रीनशॉट या मेरे किसी भी वीडियो का स्क्रीनशॉट ज़रूर डालिएगा, जिससे पता चल सके कि आप मेरे प्यारे सब्सक्राइबर हैं। और अगर आप मेरे प्यारे सब्सक्राइबर हैं तो कंसल्टेंसी फ्री है, बस आपको मैसेज आएगा, पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं, प्याज और लहसुन। सबसे पहले जानते हैं कि ऐसा क्या है प्याज और लहसुन में जो Homeopathic Medicine के असर को कम करता है। मैं ये बोल रहा हूँ असर को कम करता है, शब्दों पे जाइएगा, असर कम हो सकता है, ख़त्म नहीं हो सकता। तो इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान रखिए। अगर आप एक सही Homeopathic दवा ले रहे हैं, सही पोटेंसी में ले रहे हैं, तो आपकी बीमारी ठीक होगी। हो सकता है कि असर थोड़ा कम हो अगर आप प्याज और लहसुन खाते हैं। अब प्याज और लहसुन में होता क्या है जिससे Homeopathic Medicine असर कम करती है? सल्फर। सल्फर होता है, मोस्टली प्याज और लहसुन दोनों में ही सल्फर होता है, गंधक जिसको हम हिंदी में बोलते हैं। और इसकी एक स्मेल है जो कि प्याज और लहसुन से आती है, जो कि अच्छी लगती है जब हम उसे सब्जी में डालते हैं या ऐसे भी खाते हैं गर्मियों में, तो वो लहसुन और प्याज की स्मेल वो अच्छी लगती है। तो सल्फर, गंधक, अगर आप Homeopathic Medicine तुरंत तुरंत लेते हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि आप एक घंटे पहले प्याज खाए हैं और उसके बाद Homeopathic Medicine ले रहे हैं, कोई असर नहीं होगा। Homeopathic Medicine वैसे ही असर करेगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इससे आपको पता चल गया कि आप अगर प्याज और लहसुन खाते हैं कच्ची, पक्की नहीं, पक्की तो आप कभी भी खा सकते हैं, सब्जी दाल चावल में जो डली हुई है वो आप कभी भी खा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं। पकाने के बाद प्याज से, अ, जो शुगर है वो पूरी तरीके से कैरमलाइज हो जाती है, सल्फ़र भी लगभग पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है और लहसुन से भी यही होता है। तो जब आप लहसुन और प्याज को पका लेते हैं तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, आराम से उसे खा सकते हैं। जब आप कच्चा खाते हैं, खासकर प्याज, लहसुन तो वैसे भी कोई नहीं खाता जल्दी कच्चा, लेकिन प्याज अगर आप कच्ची खाते हैं तो उसमें सल्फ़र होता है, गंधक होता है। और अगर आप Homeopathic Medicine लेते हैं तो बहुत सारी मेडिसिन सल्फ़र से थोड़ा एंटीडोट हो जाती हैं, मतलब थोड़ा उनका असर कम हो जाता है। तो आप जब भी प्याज या लहसुन, खासकर प्याज अगर कच्ची खाते हैं, सलाद में खाते हैं, तो उसके एक घंटे पहले या एक घंटे बाद तक आप Homeopathic Medicine ना लें, उसके बाद आप आराम से ले सकते हैं, एक घंटे का गैप देके। तो आपको Homeopathic Medicine का असर उतना ही होगा जितना होना चाहिए। तो आपको समझ में आ गया कि क्या रहता है एक प्याज और लहसुन में जिससे Homeopathic Medicine असर कम करती है। एक महक है, और महक जब Homeopathic Medicine क्या होता है, जबकि खासकर मैं डाइल्यूशन की बात कर रहा हूँ, मदर टिंचर की नहीं। मदर टिंचर तो आप ले सकते हैं, उसमें कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर आप डाइल्यूशन ले रहे हैं, मान लीजिए कि आप जेल्सीमियम ले रहे हैं या आर्निका थर्टी सी एच में ले रहे हैं, तो उसका अगर आप प्याज, जैसे आर्निका थर्टी पीने के बाद आप प्याज, तो ऐसा कोई नहीं है कि तुरंत ही प्याज खा ले। अगर आप तुरंत प्याज खा लेते हैं या पाँच दस मिनट बाद प्याज खा लेते हैं तो असर कम होगा, लेकिन पूरी तरीके से ख़त्म नहीं होगा। लेकिन आप कॉमनली देखिए कि आप कितने बार <laughs> दवा खाने के बाद प्याज खाते हैं, ऐसा होता नहीं है। तो मोस्टली मैं इसीलिए कभी भी कोई परहेज़ नहीं बताता हूँ कि प्याज और लहसुन का परहेज़ है, क्योंकि मोस्टली लोग जो है वो दवा अलग खाते हैं और प्याज और लहसुन एक डेढ़ घंटे बाद ही खाते हैं। लेकिन अगर आप प्याज और लहसुन दस पंद्रह मिनट बाद या पहले Homeopathic Medicine के खाते हैं तो Homeopathic Medicine का असर कम हो सकता है। इसके पीछे यही लॉजिक है और कोई लॉजिक नहीं बैठता है। तो प्याज और लहसुन में सल्फ़र होता है, उसकी एक गंध होती है, उसकी एक स्मेल होती है, और अगर आप Homeopathic Medicine के दस पाँच मिनट के अंतराल में प्याज और लहसुन कच्ची खा लेते हैं तो असर Homeopathic Medicine का कम हो जाता है। तो आपको क्या करना चाहिए, बस अगर आप प्याज और लहसुन खाते हैं, खाइए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, सलाद में खा सकते हैं, लेकिन एक घंटे का अंतर दीजिए जिससे आपकी मेडिसिन उतनी ही अच्छे तरीके से असर कर सके जितना उसे करना चाहिए। अगर मेडिसिन परफेक्ट है और मेडिसिन आपने ली है या डॉक्टर ने दी है वो परफेक्ट है और वो सही असर करेगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि उसको नर्व से असर करना है। आपके जीभ में दो बूंद आप डालेंगे या ग्लोब्यूल्स में अगर ले रहे हैं तो छः गोली आप लेंगे, तो उसको जीभ से असर करना है, पेट एट में से तो कोई मतलब ही नहीं है जो डाइल्यूशन असर करती है। मदर टिंचर की बात नहीं कर रहा हूँ, mother tincture, biochemic salt, syrup, ये सब चीज़ें तो आप कभी भी ले सकते हैं, उसके साथ कोई परहेज नहीं है। डाइल्यूशन की बात कर रहा हूँ और ग्लोब्यूल्स की बात कर रहा हूँ। तो जब आप जीभ में लेते हैं तो वो नर्व के थ्रू असर करती है, और अगर आप गंधक ले लेते हैं, सल्फ़र ले लेते हैं, जैसे कि सल्फ़र आप डायरेक्ट तो लेंगे नहीं, प्याज के साथ खाएंगे, तो वो जो है वो नर्व जो है वो थोड़े देर के लिए उतने अच्छे तरीके से वो असर नहीं होगा मेडिसिन का। तो बस आपको एक घंटे का अंतर देना है। आपको अच्छे से समझ में आ गया, मैंने पूरी तरीके से आपको समझाने की कोशिश की है। यही मेरा एक्सपीरियंस भी है कि कभी भी आप प्याज लहसुन कोई खाता है तो मैं बहुत जल्दी मना नहीं करता हूँ।
अनलेस कि उसे प्याज से समस्या ही हो रही है। और प्याज से अगर आपको सल्फ़र से एलर्जी ही है और प्याज खाने से आपको एलर्जी हो रही है तो फिर तो आप प्याज बंद ही कर दीजिए। लेकिन अगर आपको प्याज से कोई समस्या नहीं है, सिर्फ Homeopathic Medicine को देखते हुए आप इसे बंद करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से आपको बंद नहीं करना चाहिए। एक डेढ़ घंटे का अंतर दे के आप खा सकते हैं। और वैसे भी आप Homeopathic Medicine लेते हैं तो कम से कम आधे एक घंटे का अंतर होना चाहिए खाने के साथ, अच्छा असर करती है Homeopathic Medicine. तो या तो पहले खा लीजिए या तो बाद में खा लीजिए, बढ़िया असर करेगी Homeopathic Medicine. और प्याज और लहसुन के साथ भी यही है। वैसे भी लहसुन कच्ची क्या खाते हैं आप? मैसेज सेक्शन में लिख के बताइएगा कि कितनी बार आपने कच्ची प्याज और कच्ची लहसुन, कच्ची प्याज नहीं, प्याज तो आपने खाई होगी, लहसुन कच्ची कितनी बार खाई है। तो क्वेश्चन बहुत आता है, लेकिन मेरे हिसाब से ये ज़्यादा प्रैक्टिकल नहीं है। आराम से आप खा सकते हैं, बस आधे एक घंटे का अंतर दें। वैसे भी आप दे ही रहे हैं आधे एक घंटे का, थोड़ा और अंतर देंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आराम से खाएं, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे हिसाब से आपको उसमें कोई समस्या नहीं होगा। ये लॉजिक भी मैंने बता दिया कैसे खा सकते हैं, वैसे भी बता दिया Homeopathic Medicine कैसे यूज़ कर सकते हैं, बेस्ट क्या तरीका है ये भी लगभग मैंने समझा दिया। तो आशा करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का subscribe का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर subscribe करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much, bye.